नमस्कार दोस्तों, Library Lad में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है INFLIBNET यानी इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क। दोस्तों, INFLIBNET को मैंने कुल छः पार्ट में डिवाइड किया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए और आप इसको मेमोराइज़ कर पाएँ। दोस्तों, ये छः पार्ट हैं। INFLIBNET क्या है, इसकी स्थापना यानी foundation, सोल सम्मेलन यानी conferences, इसके द्वारा चलाए गए प्रोग्राम यानी परियोजनाएँ, और दोस्तों इसके प्रकाशन यानी publications. तो दोस्तों हम डिस्कस करेंगे कि INFLIBNET क्या है, इसका पहला पार्ट। दोस्तों यह एक लाइब्रेरी नेटवर्क है जो यूनिवर्सिटी के मॉडर्नाइजेशन यानी उसके आधुनिकीकरण के लिए काम करता है। इसका मेन उद्देश्य है शिक्षकों और एकेडमिशियंस के बीच में संवाद और उनके कार्यों को बढ़ावा देना। इसका पहला पार्ट INFLIBNET क्या है, INFLIBNET क्या है। दोस्तों यह लाइब्रेरी नेटवर्क है, यह लाइब्रेरी नेटवर्क है जो यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी के आधुनिकीकरण, जो यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी के आधुनिकीकरण के लिए काम करता है, के लिए काम करता है, के लिए काम करता है। दोस्तों इसका मेन एम, इसका मेन एम रिसर्चर्स और शिक्षाविदों, इसका मेन एम यानी मुख्य उद्देश्य रिसर्चर्स, रिसर्चर और शिक्षाविदों, शिक्षाविदों मतलब एकेडमिशियंस, शिक्षाविदों के बीच संवाद मीन्स कम्युनिकेशंस, रिसर्चर और शिक्षाविदों के, विदों के बीच में कम्युनिकेशन और उनके द्वारा किए गए कार्यों को बढ़ावा देना और उनके कार्यों को बढ़ावा देना, संवाद और उनके कार्यों को, उनके कार्यों को, को बढ़ावा देना। दोस्तों एक बार एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि INFLIBNET किस प्रकार का नेटवर्क है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि INFLIBNET एक शैक्षणिक नेटवर्क है यानी एजुकेशनल नेटवर्क है। कैसा नेटवर्क है? INFLIBNET एक शैक्षणिक नेटवर्क है। INFLIBNET शैक्षणिक नेटवर्क है, शैक्षणिक यानी एजुकेशनल नेटवर्क है, एजुकेशनल नेटवर्क है। तो दोस्तों, ये था INFLIBNET क्या है। अब हम डिस्कस करेंगे इसकी स्थापना यानी foundation. तो दोस्तों, हम इसकी स्थापना में डिस्कस करेंगे कि कौन से प्रोजेक्ट के तहत इस INFLIBNET की स्थापना हुई थी, कौन-कौन सी पायलट प्रोजेक्ट्स चलाए गए थे INFLIBNET की स्थापना से पहले। तो हमारा सेकंड पॉइंट यानी सेकंड पार्ट है स्थापना यानी foundation, स्थापना यानी foundation. दोस्तों, INFLIBNET की स्थापना के से पहले UGC ने IUACC project के तहत एक समिति का गठन किया था। क्या गठन किया था? UGC IUACC project के तहत के तहत एक समिति का गठन किया था। दोस्तों, इस समिति के अध्यक्ष कौन थे? इस समिति के अध्यक्ष थे यशपाल जी। यशपाल, उनका नाम आपको याद होना चाहिए। दोस्तों, इस समिति के अगर उद्देश्य की बात करें तो समिति का उद्देश्य था यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी में लाइब्रेरी नेटवर्क की आवश्यकता पर रिपोर्ट तैयार करना। इस समिति का उद्देश्य उद्देश्य यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी में यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी में लाइब्रेरी नेटवर्क की आवश्यकता पर लाइब्रेरी नेटवर्क पर रिपोर्ट तैयार करना, रिपोर्ट तैयार करना। दोस्तों, 1988 में यानी 1988 में इस समिति का गठन होता है, यह आपको पता होना चाहिए। कब गठन होता है इसका? 1988 में। <clears throat> दोस्तों, 1989 पुणे यूनिवर्सिटी में पायलट प्रोजेक्ट के तहत लाइब्रेरी नेटवर्क बनाया जाता है। पायलट प्रोजेक्ट के तहत लाइब्रेरी नेटवर्क बनाया जाता है। 1989 में पुणे यूनिवर्सिटी में पायलट प्रोजेक्ट के तहत लाइब्रेरी नेटवर्क बनाया जाता है। दोस्तों, इस इस पायलट प्रोजेक्ट का उद्देश्य यह था कि स्टार्टिंग में देखना कि लाइब्रेरी नेटवर्क जो INFLIBNET के रूप में आने वाला है वो किस प्रकार से काम करेगा। तो दोस्तों, यह जो लाइब्रेरी नेटवर्क था इसने सफलता प्राप्त करी, यानी यह जो लाइब्रेरी नेटवर्क था वह सफल बना। जो पायलट प्रोजेक्ट था वो सफल हुआ, यानी जो यह पायलट प्रोजेक्ट सफल रहता है, यह पायलट प्रोजेक्ट सफल रहता है। तो दोस्तों, इस सफलता के बाद मार्च 1991 में UGC के IUACC project के तहत INFLIBNET की स्थापना होती है। मार्च 1991 में UGC के IUACC project के तहत INFLIBNET की स्थापना होती है। मार्च 1991 में UGC के IUACC project के तहत INFLIBNET की स्थापना होती है। दोस्तों, आपको इस प्रोजेक्ट का नाम पता होना चाहिए, IUACC project के तहत INFLIBNET की स्थापना होती है।
दोस्तों, इसकी स्थापना I U A C C project के तहत होती है, लेकिन ये स्वतंत्र रूप से, यानी स्वतंत्र रूप से जो इसका कार्यभार था वो उन्नीस सौ छियानवे यानी 1996 से करता है। दोस्तों, अब हम देखेंगे कि इसके मुख्यालय कौन है, इसके संस्थापक कौन है, इसका निदेशक कौन है, ये सब चीज़ें हम हम देखेंगे। दोस्तों, अब हम इसके मुख्यालय, संस्थापक और निदेशक के बारे में जानेंगे कि कौन इसका मुख्यालय कहाँ पर है, इसके फाउंडर कौन है, इसका डायरेक्टर कौन है। तो अब अपने स्थापना के अगले पड़ाव पर चलते हैं, जहाँ पर इन INFLIBNET के मुख्यालय, संस्थापक और निदेशक यानी डायरेक्टर के बारे में जानेंगे। दोस्तों, आपको यह भी पता होना चाहिए कि स्वतंत्र अंतर विश्वविद्यालय केंद्र UGC बना, INFLIBNET बना था उन्नीस सौ छियानवे में, 1996 में, यानी independent autonomous inter university centre का बना था 1996 में। तो उसकी स्थापना दोस्तों जैसे कि आपको बताया 1991 में हुई थी, लेकिन स्वतंत्र रूप से उन्नीस सौ छियानवे में यह काम करना शुरू कर गया था। मुख्यालय की अगर बात करें तो दोस्तों इन्फोसिटी गांधीनगर, इन्फोसिटी गांधीनगर गुजरात में इसका मुख्यालय है। इन्फोसिटी गांधीनगर गुजरात में इसका मुख्यालय है। दोस्तों, इसके निदेशक के बारे में बात करें यानी इसके डायरेक्टर के बारे में बात करें, निदेशक यानी इसके डायरेक्टर, तो दोस्तों इसके डायरेक्टर का नाम है JP Singh Jurel. JP Singh Jurel, JP Singh Jurel. दोस्तों, INFLIBNET के साथ हमें UGC की भी के बारे में भी जानना ज़रूरी है। दोस्तों, इससे पहले आपको इसके पूर्व मुख्यालय के बारे में बताएं। इसका पूर्व मुख्यालय दोस्तों अहमदाबाद गुजरात में था। अहमदाबाद गुजरात में एक यूनिवर्सिटी है, गुजरात यूनिवर्सिटी। यह INFLIBNET गुजरात यूनिवर्सिटी के कैंपस में ही चलता था। 2013 में इसका हेडक्वार्टर अहमदाबाद गुजरात से शिफ्ट होकर इन्फोसिटी गांधीनगर में हुआ। यह इसका मुख्यालय गुजरात यूनिवर्सिटी के कैंपस में था। दोस्तों, इसके साथ आपको UGC के बारे में भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि UGC ही इसका संस्थापक है। दोस्तों, अब हम इसके संस्थापक के बारे में जानेंगे, यानी UGC यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग जिसे कहते हैं। दोस्तों, ये कमीशन यूनिवर्सिटीज़ को, कॉलेजेस को ग्रांट्स देती है, उनको पैसे देती है उनके कार्य कार्यक्रम के लिए और उनके चलने के लिए।
विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। दोस्तों इसके गठन की बात करें कि यह कब बना। दोस्तों वैसे तो यह 1953 में, उन्नीस सौ तिरपन में बन गया था, लेकिन इसका रजिस्ट्रेशन 1956 में हुआ। तो जैसे अगर आपके एग्ज़ाम में प्रश्न आता है उन्नीस सौ तिरपन है तो उन्नीस सौ तिरपन पे आपको टिक लगाना है, लेकिन अगर 1953 नहीं है तो 1956 इसका राइट आंसर है, क्योंकि इसका रजिस्ट्रेशन 1956 में हुआ। अब हम इसके अध्यक्ष के बारे में बात करेंगे। प्रथम अध्यक्ष और दोस्तों प्रथम अध्यक्ष के बारे में बात करेंगे। प्रथम अध्यक्ष हैं उन्नीस सौ जो तिरपन में हुए, वो थे शांति स्वरूप भटनागर। शांति स्वरूप भटनागर, शांति स्वरूप भटनागर। और 1956 में जो हुए उनका नाम था C D Deshmukh, C D Deshmukh. दोस्तों अगर इसके वर्तमान अध्यक्ष की बात करें तो उनका नाम है डी पी सिंह। क्या नाम है उनका? D P Singh. दोस्तों अब हम इसके अगले पड़ाव यानी अगले पॉइंट पर जाएंगे जो कि है सोल। हम डिस्कस करेंगे कि सोल का क्या महत्व है INFLIBNET के लिए। दोस्तों सोल एक बहुत इंपॉर्टेंट INFLIBNET पॉइंट है और यहाँ से क्वेश्चन प्रश्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत बार पूछे गए। तो इसका तीसरा पॉइंट सोल। दोस्तों INFLIBNET ने कॉलेज और यूनिवर्सिटी के लिए एक लाइब्रेरी ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर डेवलप किया जिसका नाम था सोल। INFLIBNET ने यूनि-, कॉलेज यूनिवर्सिटी के लिए एक लाइब्रेरी ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर डेवलप किया जिसका नाम क्या था? सोल। INFLIBNET ने यूनिवर्सिटी कॉलेज के लिए लाइब्रेरी के लिए एक लाइब्रेरी ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर, एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया, सॉफ्टवेयर डेवलप किया, ये लाइब्रेरी ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है किया, जिसका नाम था, जिसका नाम था, जिसका नाम था सोल। सोल। दोस्तों यह सन 2000 में आया, इसको आपको पता होना चाहिए। इसकी फुल फॉर्म है software for university library, software for university library. कई बार एग्जाम में इसकी फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं, सॉफ्टवेयर फॉर यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी। दोस्तों यह सन 2000 में आया, सन 2000 में आया। और दोस्तों इसकी लेटेस्ट वर्जन की बात करें तो इसका लेटेस्ट वर्जन है सोल 2.0, लेटेस्ट वर्जन सोल 2.0। दोस्तों सोल 2.0 जनवरी 2009 में आया, जनवरी 2009 में आया।
जनवरी 2009 में आया। तो दोस्तों ये था सोल। सोल से सिर्फ यही चीज़ें पूछी जाएंगी कि एक लाइब्रेरी ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है, कब आया, और दोस्तों उसका जो नया लेटेस्ट वर्जन है 2.0 वो कब आया। अब हम अगला पार्ट इसके सम्मेलन के बारे में जानेंगे। सम्मेलन यानी इसके कॉन्फ्रेंसेस के बारे में। तो दोस्तों कॉन्फ्रेंस में इसकी दो कॉन्फ्रेंस पढ़नी है आपको, एक है कैलिबर और दूसरा प्लानर। तो दोस्तों कैलिबर और प्लानर के बारे में हम जानेंगे कि कैलिबर और प्लानर क्या है। कैलिबर कैलिबर उन्नीस सौ चौरानवे में आया, 1994 में, 1994 में, और प्लानर 2003 में आया, प्लानर 2003 में आया। दोस्तों अगर कैलिबर की फुल फॉर्म की बात करें तो उसकी फुल फॉर्म है convention on convention on automation of libraries in education and research. Convention on automation of libraries libraries in education and research. दोस्तों अगर प्लानर की फुल फॉर्म की बात करें तो प्लानर की फुल फॉर्म है promotion of libraries, promotion of library automation, promotion of library automation and networking in northern north eastern region, promotion of library automation and networking in north eastern region. दोस्तों ये नॉर्थ ईस्ट के लिए यानी उत्तरी पूर्व के लिए कार्य करने के लिए बनाया गया था, ये वहाँ के सम्मेलन थे। दोस्तों अभी मैं आपको बताऊंगा कि ये सम्मेलन क्यों आयोजित किए जाते थे। दोस्तों पूरे भारत में लाइब्रेरी ऑटोमेशन को बढ़ावा देने के लिए इन सम्मेलनों की सीरीज़ बनाई गई थी। लाइब्रेरी ऑटोमेशन को बढ़ावा देने के लिए सम्मेलनों की सीरीज़ की बात करें तो प्लानर ये नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में करता था, यानी उत्तर पूर्वी रीजन में लाइब्रेरी ऑटोमेशन को बढ़ावा देने के लिए कौन कार्य करता था? प्लानर। और पूरे भारत में लाइब्रेरी ऑटोमेशन के लिए काम कौन करता था? कैलिबर। पूर्ण भारत में, पूर्ण भारत में में सम्मेलनों की सीरीज़ थी ये, और ये नॉर्थ ईस्टर्न भारत में थी, नॉर्थ ईस्टर्न में यानी उत्तर पूर्वी रीजन में सम्मेलनों की ये सीरीज़ थी। तो दोस्तों ये था इसके सम्मेलन जो दो थे, कैलिबर और प्लानर। कैलिबर 1994 में और प्लानर 2003 में आया। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट थे। इसके बाद हम इसकी परियोजनाएं डिस्कस करेंगे, यानी इसके प्रोग्राम्स डिस्कस करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। दोस्तों इस पार्ट में, INFLIBNET के इस पार्ट में मैं सिर्फ उनके नाम डिस्कस करूंगा।
आऊँगा इस वीडियो के अगले पार्ट में मैं उनको डिटेल्स में उन मेजर प्रोडक्ट्स प्रोजेक्ट्स को आपको बताऊंगा। तो दोस्तों इसकी परियोजनाएं हैं, परियोजनाएं यानी इस, इनके प्रोग्राम प्रोग्राम। दोस्तों इसके प्रोग्राम को मैंने कुल चार पार्ट में डिवाइड किया है। मीन्स इसके प्रोग्राम चार पार्ट में डिवाइड हैं, ई कंसोर्टियम, ओपन एक्सेस, और प्रोजेक्ट एंड कंसल्टेंसी और लाइब्रेरी ऑटोमेशन। जिसमें से पहला पार्ट है ई कंसोर्टियम। दोस्तों इसका पहला पॉइंट है ई शोध सिंधु, ई शोध सिंधु, ई शोध सिंधु। दोस्तों शोध सिंधु के, ई शोध सिंधु के तीन पार्ट हैं, enlist, Indest, UGC Infonet. Enlist, Indest and UGC Infonet, UGC Infonet. और बात करें दोस्तों एनलिस्ट कब आया 2010 में, इंडेस्ट कब आया 2003 में, एनलिस्ट आया 2010 में, इंडेस्ट आया 2003 में और UGC इन्फोनेट आया 2001 में। दोस्तों इसका अगला पॉइंट है शोध शुद्धि, शोध शुद्धि। दोस्तों अब हम ओपन एक्सेस को देखेंगे। ओपन एक्सेस, ओपन एक्सेस की पहली परियोजना यानी पहला प्रोग्राम है इन्फोपोर्ट, इन्फोपोर्ट। दूसरा है I R at INFLIBNET centre यानी institutional repository at INFLIBNET centre, I R at INFLIBNET centre. तीसरा पॉइंट है ओजस, ओजस। चौथा है शोध गंगा, शोध गंगा। पांचवा है शोध गंगोत्री, शोध गंगोत्री। और प्रोजेक्ट एंड कंसल्टेंसी की बात करें दोस्तों, अब प्रोजेक्ट एंड कंसल्टेंसी के में कुल नौ कुल इंक्लूड करे हैं मैंने programs. N I R F NIRF, E P G Pathshala, E P G Pathshala, Vidwan database, Vidwan database, Vidyamitra, Vidya Mitra, I C S S R data service, I C S S R data service, Swayam, Swayam Prabha, study in India, E N B A E N B A E N B A दोस्तों, इसका अगला है लाइब्रेरी ऑटोमेशन। लाइब्रेरी ऑटोमेशन इसका अगला पार्ट है, जिसमें दो और हमारे प्रोग्राम्स इंक्लूड हैं। लाइब्रेरी ऑटोमेशन, जिसमें दो पार्ट हैं लाइब्रेरी ऑटोमेशन में, इंडकैट यूनियन कैटलॉग और सोल। इंडकैट यूनियन कैटलॉग और सोल सोल। तो दोस्तों, ये थे चार पार्ट जहाँ पर हमने देखा है ई शोध सिंधु, शोध शुद्धि, Infoport, I R at INFLIBNET centre, Ojas, Shodh Ganga, Shodh Gangotri, N I R F, E P G Pathshala, Vidwan database, Vidya Mitra, I C S S R database data services, Swayam, Swayam Prabha, study in India and E N B A. इसके साथ इंडकैट यूनियन कैटलॉग और सोल भी हमने देखा। दोस्तों, इसके बाद हम अब इसके उद्देश्य डिस्कस करेंगे। इसके उद्देश्य दोस्तों, इसके objectives देखेंगे अब हम। Objectives यानी objectives. दोस्तों, objectives की बात करें, इसके उद्देश्य की बात करें तो पहला इसका उद्देश्य था मॉडर्नाइजेशन ऑफ एकेडमिक लाइब्रेरी, यानी शैक्षणिक पुस्तकालय का आधुनिकीकरण। शैक्षणिक शैक्षणिक पुस्तकालय का आधुनिकीकरण, शैक्षणिक पुस्तकालय का आधुनिकीकरण, आधुनिकीकरण यानी modernisation of academic library, academic library का मॉडर्नाइजेशन, एकेडमिक लाइब्रेरी मॉडर्नाइजेशन। दोस्तों, ई रिसोर्सेज प्रोवाइड करना, शिक्षा के लिए ई रिसोर्सेज प्रोवाइड करना, ये भी इसका उद्देश्य था, शिक्षा के लिए ई रिसोर्स प्रोवाइड करना। दोस्तों, यूनिवर्सिटी के thesis, report, work paper, research article को ई फॉर्मेट में क्रिएट करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसे एक्सेस पर कर, कर पाएँ। University thesis, report, work paper, paper को ई फॉर्मेट में क्रिएट करना, को का ई फॉर्मेट क्रिएट करना, का ई फॉर्मेट क्रिएट करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा तैयार करना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसे एक्सेस कर पाएँ।
ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसे एक्सेस कर पाएँ। दोस्तों, अगला पॉइंट है लाइब्रेरी कंप्यूटराइजेशन के लिए ट्रेनिंग देना, एक्सेस कर पाएँ। लाइब्रेरी कंप्यूटराइजेशन के लिए ट्रेनिंग देना, लाइब्रेरी कंप्यूटराइजेशन के लिए ट्रेनिंग देना, लाइब्रेरी कंप्यूटराइजेशन के लिए ट्रेनिंग देना। दोस्तों, यूनियन कैटलॉग भी बनाता है INFLIBNET सहयोगी लाइब्रेरीज़ की। लाइब्रेरी ऑटोमेशन को बढ़ावा देना, लाइब्रेरी ऑटोमेशन को बढ़ावा देना। और है आर एन डी को बढ़ावा देना, आर एन डी को बढ़ावा देना। दोस्तों, अब हम इसका लास्ट पार्ट यानी अब इसके पब्लिकेशन यानी इसके प्रकाशन देखेंगे। दोस्तों, INFLIBNET दो प्रकार के प्रकाशन देता है। प्रकाशन यानी पब्लिकेशन, दो इसके मुख्य प्रकाशन हैं। INFLIBNET newsletter, INFLIBNET INFLIBNET newsletter newsletter जो कि त्रैमासिक है जिसकी आवर्ती यानी क्वार्टरली, INFLIBNET एनुअल रिपोर्ट, अगला है INFLIBNET एनुअल रिपोर्ट जिसकी आवर्ती है वार्षिक यानी एनुअल। दोस्तों, ये थे इसके दो प्रकाशन। दोस्तों, इसी के साथ INFLIBNET का हमारा टॉपिक ख़त्म होता है। इसका परियोजनाओं को डिटेल में डिस्कस हम इसके सेकंड पार्ट में करेंगे। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching library lad.